Good morning children, welcome to Hindi class. बच्चों, आज हम द्वितीय भाषा हिंदी में पाठ दो लौह पुरुष का वर्कबुक पाठ मतलब भाषा अभ्यास पढ़ने जा रहे हैं। भाषा अभ्यास से पहले आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ पाठ के लिए संज्ञा की परिभाषा, क्योंकि आपका जो वर्कबुक पाठ है पूरा संज्ञा के भेद पर बना हुआ है। तो पहले सीखते हैं संज्ञा की परिभाषा, डेफिनेशन ऑफ संज्ञा, संज्ञा के भेद, कौन-कौन से भेद होते हैं संज्ञा के, ये आज हम पढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहले संज्ञा। संज्ञा है क्या है? संज्ञा मतलब नेमिंग वर्ड्स या नाउन। तो संज्ञा क्या होता है? किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को बताने वाले शब्द को संज्ञा कहते हैं। नाम मतलब होता है नेम और वर्ड शब्द मतलब वर्ड। तो जिस वर्ड से हमको किसी के नेम का पता चले, जैसे name of any person, name of any thing, name of any place by और फीलिंग्स का पता चले, भाव मतलब फीलिंग्स का पता चले, तो ये जो नेम है जो इन सभी चीज़ों की, वो कहलाती है संज्ञा, noun. Noun is the name of person, place और थिंग। तो किसी भी व्यक्ति, वस्तु या स्थान का नाम जो होता है वो क्या है? संज्ञा। उदाहरण, एग्जाम्पल, पुस्तक, book, name of thing, book पुस्तक। Ram, name of any person, किसी लड़के का नाम है राम, संज्ञा है। Delhi, name of city, so name आ रहा है इसीलिए क्या है? संज्ञा शब्द है। मिठास, अभी मैंने बताया था बच्चों, भाव, भाव मतलब यही है मिठास। जब हम स्वीट खाते हैं तो वो जो स्वीटनेस है वो क्या कहलाती है? मिठास। वो भी क्या है? संज्ञा। संज्ञा के प्रकार, टाइप्स ऑफ नाउन। तो कौन कौन से हैं टाइप्स? संज्ञा के पांच प्रकार होते हैं। कितने? पांच, फाइव। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। लेकिन आज हम पढ़ेंगे बच्चों केवल व्यक्तिवाचक संज्ञा और जातिवाचक संज्ञा, क्योंकि आपके वर्कबुक में केवल व्यक्तिवाचक और जातिवाचक है। तो जानते हैं पहले व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या होता है। व्यक्तिवाचक संज्ञा जिस संज्ञा शब्द से एक ही, एक मीन्स ओनली वन, जिस संज्ञा शब्द से एक ही व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम का बोध हो उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जिस संज्ञा शब्द से, ऐसा वर्ड जिससे किसी एक, केवल एक ही पर्सन का, व्यक्ति का, एक ही वस्तु, एक ही थिंग का, ओनली वन थिंग और वन प्लेस के नाम का बोध हो, उसके नेम का पता चले हमको, तो वो क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा। उदाहरण, एग्जाम्पल, व्यक्तियों के नाम, जैसे नेम ऑफ पर्सन्स, कैसे? जैसे राम, राम से हमको पता चलता है only one name, one name of any boy. Sita, Sita भी क्या है? केवल एक लड़की का नाम है, name of a girl. Mahesh, Ganesh, so जो these names are there, they are बत, वो बता रहे हैं कि केवल एक ही लड़के का या एक ही लड़की का नाम है। देशों के नाम, तो देशों के नाम में क्या आएगा? भारत, नेपाल, चीन, अमेरिका, तो ये सब जो है कंट्रीज नेम है। तो भारत एक कंट्री का नाम है, नेपाल एक कंट्री का नाम है, तो उससे एक ही नाम पता चल रहा है, तो ये है व्यक्तिवाचक संज्ञा। शहरों के नाम, name of the cities, Delhi, Mumbai, Jaipur, Kolkata आदि, ये जो है शहरों के नाम है, सिटीज नेम है। पर्वतों के नाम, नेम ऑफ माउंटेन्स, कौन कौन से नाम माउंटेन्स हैं? हिमालय, कैलाश पर्वत, त्रिकुटा पर्वत आदि। तो ये जो पर्वतों के नाम है, इनसे किसी एक ही नाम का पता चल रहा है, केवल एक नाम, हाँ, तो वो है व्यक्तिवाचक संज्ञा। अब आते हैं जातिवाचक संज्ञा पर। जातिवाचक संज्ञा वह संज्ञा है जो एक ही प्रकार या वर्ग के व्यक्तियों, स्थानों या वस्तुओं के नाम का बोध कराती है। ऐसा शब्द जो एक ही प्रकार, मतलब एक ही टाइप के ग्रुप का, वर्ग मतलब ग्रुप का पता चले, जब उस एक नाम से उसके पूरे ग्रुप का पता चले तो वो है जातिवाचक संज्ञा। व्यक्तियों में अगर किसी को हम नाम नहीं ले रहे हैं, हम बोल रहे हैं लड़का, लड़का means is a boy, but what is the boy names we don't know. लड़का means all the boys will come in that group, व्यक्तियों के नाम। स्थान, स्थान सपोज देश, देश means all the countries will come in that group, देश, because different different countries are there, we don't know the names. देश means one group of the country. वस्तुओं के नाम, सेम वस्तुओं के नाम, जब हम बोलते हैं खिलौने, मतलब टॉयज। कौन से कौन से टॉयज है हमको नहीं मालूम है। टॉयज बस खिलौने, उसमें कुछ भी हो सकता है, डॉल हो सकता है, प्लेइंग कार हो सकता है। तो ये नेम्स का जो ग्रुप होता है वो है जातिवाचक संज्ञा। जैसे पुस्तक, पुस्तक जातिवाचक संज्ञा, because we don't know about the name of the book, we know only पुस्तक। पुस्तक ही जातिवाचक संज्ञा। In your bag many books are there, बहुत सारे पुस्तक हैं आपके बैग में। Maths book, science book, Hindi book, ये है। तो जब maths, science, Hindi book name बताते हो वो व्यक्तिवाचक संज्ञा, लेकिन book, so it is a group of book, so जातिवाचक संज्ञा। औरत, वुमेन, वुमेन मतलब जितने भी हमारे, जितने भी औरतें हैं सब इस ग्रुप में आ जाती हैं। औरत, वुमेन, उनका नाम हमको नहीं मालूम है। अगर औरत का नाम होता है इंदिरा गांधी, तो वो औरत जो है जातिवाचक संज्ञा। इंदिरा गांधी क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा, because it's a name. देश, I give you example, देश ये क्या है? जातिवाचक संज्ञा, because we don't know the name, only country, means all countries will come in this group, देश। सेम नदी, river, we don't know the river name, river name व्यक्तिवाचक संज्ञा। और रिवर केवल नदी, तो वो जितने भी भारत देश की नदियां हैं, विश्व की नदियां हैं, सब इस नदी ग्रुप में आ जाएंगी। तो ये है जातिवाचक संज्ञा। अब आपका होमवर्क, ये है आपका होमवर्क बच्चों। आपको करना क्या है, ये होमवर्क है। विट्ठल मुंबई में पढ़ रहा है, पिता ने समझाते हुए कहा। सारा देश उन्हें सरदार पटेल के नाम से जानने लगा। So read this sentence carefully children and find out the संज्ञा शब्द। आपको इन दो वाक्यों में से, ऊपर दिए गए वाक्यों में से संज्ञा शब्द छांट कर लिखिए। So read this two sentences and find out संज्ञा शब्द। How many? Six. आपको छह संज्ञा शब्द छांट कर यहाँ पर लिखना है। संज्ञा शब्द मीन्स एनीथिंग, व्यक्तिवाचक और जातिवाचक। All together you have to write six संज्ञा शब्द हियर. ठीक है, ये आपका होमवर्क है, आपको संज्ञा शब्द छांट कर लिखना है। इनमें से वे संज्ञा शब्द छांट कर लिखिए जो किसी व्यक्ति या स्थान के विशेष नाम हैं, और यहाँ पर केवल वो संज्ञा शब्द लिखो, ऐसे शब्द जो, अ, नेम ऑफ एनी पर्सन, इस टू सेंटेंस में अगर किसी पर्सन स्पेशल नेम है किसी का तो वो लिखना है, और कोई विशेष स्थान का नाम है, नेम ऑफ एनी प्लेस अगर वो है, देख लो यहाँ पर विट्ठल मुंबई पढ़ रहा है तो नेम ऑफ प्लेस भी है, नेम ऑफ पर्सन भी है, आप उसको यहाँ पर लिखना है।
थ्री नेम्स आपको लिखने हैं, the special names of any person and place. एक और होमवर्क है आपका, नीचे दिए गए चित्रों के आधार पर जातिवाचक और व्यक्तिवाचक संज्ञा लिखिए। अब आपको डिफरेंट डिफ्रेंशिएट करना है क्या है जातिवाचक संज्ञा और क्या है व्यक्तिवाचक संज्ञा। जैसे ये पिक्चर देखो, what picture is this? River. तो हमने यहाँ लिखा नदी, हमको नहीं पता है कौन सी नदी है, बस नदी मतलब ये क्या हुआ, एक ग्रुप ऑफ रिवर का एक नदी, तो ये हो गया जातिवाचक संज्ञा नदी। अब इस नदी का नाम क्या है? नदी का नाम है गंगा और यमुना। तो ये नेम ऑफ द रिवर्स है, तो ये है नेम्स व्यक्तिवाचक संज्ञा और ग्रुप है ये, तो ये नदी जो है जातिवाचक संज्ञा। द सेम <clears throat> आप इस चित्र को देखो, व्हाट पिक्चर इज दिस? ये किसका चित्र है? पेड़। पेड़ कोई सा भी पेड़ हो सकता है ये, है ना। तो ये पेड़ जो है जातिवाचक संज्ञा है, क्योंकि हमें पता नहीं ये कौन सा पेड़ है, इसमें सारे पेड़ आ जाएंगे। अब इसका नाम बताना है, नाम है आम, आम का पेड़, मैंगो ट्री नेम, तो ये है व्यक्तिवाचक संज्ञा। और उसके बाद है ये दूसरा बरगद, बरगद का अर्थ होता है बनियन ट्री। तो ये दोनों नाम है, इसलिए ये है व्यक्तिवाचक संज्ञा। अब देखो दूसरा चित्र, ये चित्र किसका है? ये चित्र है आदमी का, आदमी मैन। तो मैन जो है, आदमी जो है, कोई भी हो सकता है, हमको पता नहीं इसका नाम, कोई भी हो सकता है। तो आदमी जो शब्द है वो है जातिवाचक संज्ञा और इसका नाम जो है वल्लभ, नल्लभ भी हो सकता है, name of the person Vallabh, और मोहनलाल भी हो सकता है इसका नाम। तो ये जो वल्लभ और मोहनलाल नाम है, ये दोनों क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा। ऐसे ही आपको बच्चों, ये भी आपका होमवर्क है, आपको ये क्या है, किसका चित्र है, आपको यहाँ पर लिखना है और उसका नाम क्या है आपको ये यहाँ पर लिखना है, व्यक्तिवाचक संज्ञा। सेम ये विलेज का पिक्चर है, इसको हिंदी में क्या कहते हैं आपको यहाँ पर लिखना है, जातिवाचक संज्ञा, और उसके नाम यहाँ पर लिखने हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा। तो ये आपको कंप्लीट करना है। The previous one also children, Roman number one, आपको संज्ञा शब्द छांट कर लिखना है, वो एक है आपका और ये एक होमवर्क है आपका, दोनों को आपको पूरा करना है। ठीक है बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। अगली कक्षा में हम लोग फिर मिलेंगे। धन्यवाद।